इस चुनाव में कई सारी ऐसी सीटें जीत ली जो कभी नहीं जीती थी। तो ये BJP का अब तक का Haryana में बेस्ट परफॉर्मेंस है और इसको इस तरीके से देखा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का चेहरा अब भी उसी तरीके से वोट को भारतीय जनता पार्टी की तरफ खींचने के लिए कामयाब है। इसको इस तरीके से भी देखा जा सकता है कि कैसे ये मैसेजिंग करने में BJP कामयाब रही कि सब कुछ रोहतक चला जाएगा, चौधर रोहतक की हो जाएगी, Haryana सिर्फ रोहतक भर नहीं है। एक ये मैसेजिंग भी कामयाब हुई और ये मैसेजिंग करने में भी कामयाब हुई कि जो आप हमारे वोटर हो, जिन्होंने हमारा साथ दिया, वो हमारे साथ रहेंगे तो इम्पैक्ट बना रहेगा। मैं इस चुनाव नतीजे को मैं थोड़ा सा आपसे इस पर टिप्पणी चाहूँगा कि नरेंद्र Modi के कल्ट में ये चुनाव कैसे जुड़ेगा।
नरेंद्र Modi का जो कल्ट बिला बना है वो विनेबिलिटी का फैक्टर है। If there is one thing that is winnability, कि वो चुनाव जीत सकते हैं। सबसे पहले तो गुजरात में आपको, मैं ये तो नहीं कहूँगा ध्यान होगा, पर शायद तब आप स्कूल में रहे होंगे। 2001 में कहाँ थे आप?
जी, स्कूल में।
स्कूल में थे। नरेंद्र Modi जब गुजरात में पहुँचे थे तब स्थितियाँ भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुफीद नहीं थी। हालांकि वो खजुराहो कांड और इन सब के बाद सुरेश मेहता, शंकर सिंह वाघेला, उसके बाद सत्ता में वापस आ गए थे, लेकिन हर बीते दिन के साथ केशुभाई पटेल की प्रशासन पर पकड़ ढीली साबित हो रही थी, इन फाइटिंग बहुत थी। इन सब के बीच यहाँ से थे वो लालकृष्ण आडवाणी के कैंडिडेट, पर अटल बिहारी वाजपेयी की तरफ से वो संदेश उनको रिले हुआ था। दरअसल कुछ दिन पहले उसके हेलीकॉप्टर का एक क्रैश हुआ था मैनपुरी के पास, जिसमें माधवराव सिंधिया सवार थे। उसमें आज तक न्यूज़ चैनल के एक पत्रकार और कैमरा पर्सन भी सवार थे, गोपाल नाम था उनका।
माइक थोड़ा करीब।
तो नरेंद्र Modi उनके अंत्येष्टि में थे गोपाल की। जब उनको कॉल आया फिर वो मिले, वहाँ पहुँचे। आलम यह था कि वो जिस सीट से बाई इलेक्शन से विधायक बनना चाह रहे थे, जैसे एलिस ब्रिज की सीट थी हरेन पंड्या की या और दूसरी सीटें थी, वहाँ के विधायक सीट खाली करने को तैयार नहीं थे। फिर वो राजकोट की सीट से जाके चुनाव लड़े। पर कुछ ही महीनों बाद गोधरा कांड हुआ, फिर दंगे हुए, फिर उसके बाद चुनाव हुए, चुनाव डिले किए इलेक्शन कमीशन ने। वहाँ से Modi ने मोमेंटम बिल्ड किया कि चुनाव डिलीवर किया, ठीक है। उसके बाद 2007, 2012 तब और उनको पता होता था कि अब इस चुनाव पर देश की नज़र है, तो उस तरह के मैसेज होते थे कि सीएम था और सीएम रहूँगा, सीएम मतलब कॉमन मैन, राइट। या 2012 में जब वो जीते तो उन्होंने देश को संबोधित करने के दृष्टि से हिंदी में संबोधन दिया गुजराती के बजाय। 2014 में कल्ट Modi कैसे बनता है कि जो भारतीय जनता पार्टी अपनी स्थापना के दौर से अब तक कभी 200 का आंकड़ा पार नहीं कर पाई है, वो 273 का आंकड़ा पार करती है। असंभव से लगने वाली चीज़ थी। जो भारतीय जनता पार्टी आ, तीन डिजिट में आने के लिए तरस रही है उत्तर प्रदेश में। अगर आप 2012 के विधानसभा चुनाव देखें, सात में मायावती ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई, बारह में अखिलेश यादव ने सपा ने बनाई। वहाँ से आप 80 में देखिए कितनी सीटें जीत के आते हैं, कुल तिहत्तर सीटें। कितना याद इजी था जिसको याद करना हो कि पाँच सीटें यादव परिवार की, जिसमें बदायूं की सीट थी, फिरोजाबाद की सीट थी, मैनपुरी की सीट थी, कन्नौज की सीट थी और आजमगढ़ की सीट थी। पाँच सीटें, दो सीटें रायबरेली अमेठी, बाकी सब भाजपा। तो मोदी कल्ट कैसे बना? मोदी कल्ट इससे बना और उसके बाद उनके फैसले कई सही गलत, उनका क्या असर है उस पर हमेशा व्याख्या चलती रहती है। उस मोमेंटम को उन्होंने कैरी फॉरवर्ड किया, फिर चाहे वो महाराष्ट्र में जीत हो, वो झारखंड में जीत हो, वो कि साहब जीतते जा रहे हैं। और जब नहीं जीतते हैं तो उस पर शुभे उठने लगते हैं, जैसे बिहार हारे और दिल्ली हारे। 2015 में दो बड़ी हार हुई तो पार्टी के भीतर से कुछ कुछ स्वर उभरने लगे, मार्गदर्शक मंडल के कुछ नेता बयान देने लगे। 2017 में जब बीजेपी यूपी जीतती है बड़े पैमाने पर, तो एक बार फिर से वो ठप्पा लगता है। 2018 में जब ये छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान हारते हैं तो फिर कुनमुनाहट के स्वर उभरते हैं। तो वो बिल्कुल वैसा है कि बल्ला चलेगा तो आप बैट्स बेस्ट बैट्समैन कहलाओगे, नहीं चलेगा तो सिलेक्टर, फिर आपको कमेंटेटर भी बताने लगेगा कि आपको स्ट्रेट ड्राइव कैसे खेलनी चाहिए और कवर पे कैसे खेलना चाहिए या फ्लिक कैसे करना चाहिए। 2024 के लोकसभा चुनाव में उस विनेबिलिटी को एक बड़ा धक्का लगा कि जहाँ पे बीजेपी नारा दे रही थी अब की बार 400 पार, वहाँ पे वो दो सौ तैतालीस, कितनी दो सौ तैंतालीस, दो सौ चालीस सीटों पे आ, अटक गए। तो उससे एक बड़ा डेंट लगा कि साहब जिनको सिंगल हैंडेडली सरकार चलाने की आदत है वो अब कैसे चलाएंगे गठबंधन सरकार, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि चंद्रबाबू नायडू के साथ हमेशा बहुत अच्छे रिश्ते रहे हैं। 2019 में ही had walked out of NDA, तमाम इल्ज़ाम लगाए थे नेताओं के, नरेंद्र मोदी के खिलाफ, सबके खिलाफ, उनके समर्थन पे आप निर्भर हो। चिराग पासवान को आपने लंबा इंतज़ार करवाया था सत्ता के लिए, उनके समर्थन पे हो आप पांच सांसदों के। नीतीश कुमार के साथ आपके रिश्ते कैसे रहे हैं, in out in out in out, है ना। लुधियाना की 2009 की एनडीए की रैली से वो रिश्ते कैसे बिगड़े और फिर बिहार की बाढ़ में गुजरात की मदद और गुजरात की चेक की वापसी, भोज का निरस्त किया जाना, एक लंबी कहानी है जो जो हाँ कई बार थाली खींचना कई बार हो चुकी है बात।
खाली खींचना।
इन सब के बीच में अब ये पहला लिटमस टेस्ट था। न्यूमेरिकली जम्मू कश्मीर में बीजेपी के लिए संभावना सिर्फ तब थी जब वो जम्मू में क्लीन स्वीप करते। लोगों को ऐसा लगता है कि कश्मीर मुस्लिम बाहुल्य है और जम्मू हिंदू बाहुल्य है। ये अंशतः सच है। जम्मू में भी एक बड़ी आबादी है जिसमें अलग अलग मुस्लिम, कहीं शिया, कहीं ट्राइबल, ये सब है। जम्मू में इन्होंने अपनी टैली ठीक ठाक रखी है, बल्कि इम्प्रूव की है थोड़ी सी, है ना। उसमें जैसे मैंने कहा परसीमन का रोल और तमाम चीज़ों का, कार्डर का रोल, ये सब चीज़ें थी। और जब वो वर्सेस में नेशनल कॉन्फ्रेंस होती है, अब वो वाला जम्मू कश्मीर नहीं रहा जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस से हिंदू कैंडिडेट भी जीत रहे हैं और कांग्रेस से मुस्लिम कैंडिडेट भी जीत रहे हैं, ये सारी बातें हैं।
ऐसे में Haryana जहां ऑड्स आपके अगेंस्ट हैं, आप 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, आपको सीएम चेंज करना पड़ा, सारे पोल प्रेडिक्शंस में आप खिलाफ बताए जा रहे हैं, एक रिजेंटमेंट है। और लोकसभा चुनाव में जब आप फेस थे तब पाँच पाँच की बराबरी पे मुकाबला छूटा था, क्योंकि लोकसभा में तो ये होता ना मोदी के लिए वोट पड़ना है। अब तो और लोकल हो गया मामला, नब्बे सीटों पे मामला चला गया, दस विधान दस लोकसभा की जगह नब्बे विधानसभाओं पे। ऐसे में ज़्यादातर चीज़ें BJP के खिलाफ जा रही थी। आप देखिए कि जो आपके साढ़े नौ साल चेहरा थे उनको आप फ्रंट पे नहीं रख रहे थे। Nayab Saini Haryana के मिजाज के हिसाब से बहुत ही docile, humble, not aggressive leader माने जाते हैं, तो उनको अपोजिशन ने रिडिक्यूल भी किया।
सज्जाद लोन दो में से एक सीट पे हार गए हैं।
जो जो डोमिनेंट कास्ट हैं वो आपके खिलाफ थी, है ना। एक और ये मोमेंटम कहाँ का बना हुआ था, आप देखिए भरतपुर जाट बाहुल्य इलाका है, भरतपुर आप हारे, ठीक है। पूरी ये जो आपकी गुजर बेल्ट है राजस्थान की, आप लोकसभा हारे, सचिन पायलट और सब लोगों ने वहाँ पे मेहनत की। मीणा बेल्ट में आप कमज़ोर रहे, तो जाट बेल्ट और उधर बाड़मेर तक
बाड़मेर, झुंझुनू, सीकर और जो ये सारी सीटें हारे,
आप जाट बेल्ट हारे, आप गुजर बेल्ट हारे। किसी तरह से अलवर में भूपेंद्र यादव को अपनी व्यक्तिगत प्रतिष्ठा दांव पर लगानी पड़ी और अपने पूरे चुनाव प्रबंधन को झोंकना पड़ा, तब जाके वो पार लगे। जिन राज बब्बर को राइट ऑफ किया जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि ये कोसली की सीट, कोसली विधानसभा भर मैनेज हो जाए, इसके लिए इन्होंने महेंद्रगढ़ भिवानी भी कुर्बान कर दी हुड्डा ने, और गुड़गांव भी कर दी, समझौता कर लिया और उस कोसली से दो वोट की ही लीड ले पाए। वहां पे भी राज बब्बर पचहत्तर हजार से हारे सिर्फ, जो कि बड़ा सरप्राइजिंग था, ठीक, बहुत सरप्राइजिंग था ये।
सात लाख तैंतीस हजार वोट मिला।
ऐसे में सब चीज़ें आपके फेवर में हैं कि फरीदाबाद की तरफ गुजर बेल्ट है, आपकी पूरी डोमिनेंट जाट बेल्ट है, दलित वोट, आज जब आपने संविधान बचाओ की मुहिम दी कांग्रेस ने, तो सब जगह ऑब्जर्व किया गया कि दलित वोट वापस से कांग्रेस की तरफ लौटा है, जो 2014 से क्रमशः BJP की तरफ छिटक रहा था। जब आप इतने अगेंस्ट ऑड्स हों आपके, उन सब के बावजूद आपने जिसको हम लोग बोलते हैं सोशल इंजीनियरिंग के फॉर्मूले का ख्याल रखा, आपने जाटों को भी वो टिकट देने से गुरेज नहीं किया, कहीं ब्राह्मण दिया, कहीं जाट दिया, कहीं ओबीसी दिया, दलितों में भी रिप्रेजेंटेशन देखा, तो आपने गणित ठीक बिठाई। और उस मोमेंटम को जो एक होता है ना कि अरे साहब जीत ही गए, अरे वो तो आ ही गए, तो उसमें जो सामने वाले खेमे में, जैसे हमारी कुछ कांग्रेस के नेताओं से बात हुई कल परसों, तो मैंने वोटिंग परसेंटेज को लेकर उनसे सवाल पूछा था, तो बोले थे कि हमारी उम्मीद से चार पाँच परसेंट वोट कम गिरा है। अब now look at the टैली कि वो कह रहे हैं चार पाँच परसेंट वोट उनकी उम्मीद से कम गिरा है, मतलब ये वो ऐसा वोट मान रहे थे जो उनके हक में जाएगा। अभी की तारीख में BJP का जो वोट है वो है 39.89 और कांग्रेस का वोट है 39.06, यानी 0.83% का फर्क है, एक परसेंट भी नहीं। जब सरकार बदलने के लिए चुनाव होता है, हालांकि इसको लेकर बहुत सारी व्याख्याएं दी जाती हैं, तब एक झूम के आता है ना कि यार बदलना है। जैसे 2014 का आप पोलिंग परसेंटेज देखिए, है ना, बहुत कमाल का था ना।
इस चुनाव में जैसे पिछले चुनाव के मुकाबले आधा फीसदी वोट कम ही पड़ा, जितना पिछली बार छाछठ परसेंट पड़ा था, इस बार sixty five point something percent पड़ा। तो वो जो बदलाव की लहर दिखती है वो वोटिंग पैटर्न में नहीं दिखी।
तो BJP ने अपने परंपरागत स्टांस से उलट अति एग्रेसिव की बजाय साइलेंटली थोड़ा सा ज़्यादा प्रचार किया, टैक्टिकल ज़्यादा सा प्रचार किया, बहुत लोकल रखा। उन्होंने स्टेट लेवल का बस एक ही मुद्दा रखा कि साहब रोहतक सरकार आ जाएगी या हुड्डा सरकार आ जाएगी, अब इसके मतलब निकाल लो आप। और जिस एक चीज़ पे बात नहीं हो रही है वो ये है कि आदमी अब जबरई से बचता है। अखिलेश यादव सरकार की विदाई की सबसे बड़ी वजह क्या थी? भाई अखिलेश यादव तो लखनऊ में बैठे थे, एक्सप्रेसवे भी बना रहे थे, लैपटॉप भी बांट रहे थे। लोकल लेवल की जबरई किसी भी कास्ट ग्रुप की हो या उसकी वजह से लॉ एंड ऑर्डर बिगड़े तो वो बाकियों को नहीं जमता है। इसीलिए योगी आदित्यनाथ सरकार की बहुत नाराजगियां रही कई मुद्दों पर लोगों की, पर पाँच साल बाद वापसी हुई लॉ एंड ऑर्डर के मुद्दे पे। आईएनएलडी के ज़माने से जो एक जबरई का माहौल बन गया था कि भर जो पर्ची वाली बात जो बार बार कही जाती है वो चौटाला राज से चली आ रही बात है ना, जेबीटी घोटाला और दस तरह के इल्ज़ाम लगे और वो लगातार मोमेंटम चला, तो लोगों को वो फियर वापस से इन्वोक हो जाता है कि अरे साहब फिर से वही हो जाएगा क्या। और अब वो डेविड वर्सेस गोलियत तो दस तरह के उदाहरण दिए जाते हैं। आदमी जबरई झेलने को किसी भी एक जाति समूह की, किसी भी एक धार्मिक समूह की वो राजी नहीं है। तो लोकसभा चुनाव के बदले, जबकि आप देखिए अग्निवीर योजना को लेकर नाराजगी थी, आप उसको नहीं कैश कर पाए और उसको लेकर लगातार ये बयान भी आया। Haryana सरकार ने ये बात कही कि हम उसको समायोजित करेंगे, डेढ़ लाख लोगों को एक लाख, एक नंबर दिया गया। दूसरी चीज़ जो हुई कि जो भाजपा छत्तीसगढ़ में कर पाई थी वो कांग्रेस Haryana में नहीं कर पाई। देखिए मैं बार बार छत्तीसगढ़ और Haryana की बात कर रहा हूँ, वहाँ पचास पैंतीस वाला खेल था और यहाँ भी मामला वैसा ही टिक रहा है। भाजपा ने जब वहाँ पे कांग्रेस के काउंटर में महतारी वंदन योजना लाई, तो आपको सिर्फ योजना नहीं लानी है, योजना तो वो न्याय योजना लाई तो थे दो हज़ार उन्नीस में, बोले हम बहत्तर हजार देंगे, उनने कहा बहत्तर हजार देंगे, नरेंद्र Modi ने कहा छह हजार लो, पहुंच गए खाते में पहली किश्त दूसरी किश्त, फर्क दिखा ना। तो उन्होंने फॉर्म भरवाए, हर विधानसभा में सत्तर सत्तर हजार फॉर्म भरे थे। सत्तर हजार फॉर्म भरने का मतलब है कि सत्तर हजार वोटर ये चाहता है कि ऐसा हो।
ठीक है, अगर उसका टू थर्ड भी कन्वर्ट हो रहा है तो ये बड़ा नंबर हो जाता है। आप जब यहाँ पे कह रहे हो कि हम हर महिला को दो हज़ार रुपये देंगे, हर बुजुर्ग को छः हज़ार देंगे, तो क्या आप अक्रॉस द कास्ट ग्रुप ये मैसेज डिलीवर कर पाए? आपकी भी एक अच्छी आईटी सेल है, BJP वाले सोशल मीडिया पे ट्रोल करते हैं, कांग्रेस वाले भी ट्रोल करते हैं, आप उसमें खुश हो, सबने व्हाट्सएप ग्रुप बना लिए, सबने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, पर उससे आगे क्या? वो जो वोटर है जो ट्विटर पे नहीं है, वो जो वोटर है जो टीवी पे नहीं है, क्या आप उसको पहुंचा पाए कि ताऊ सरकार आएगी तो छह हज़ार मिलेगा?
जी ठीक बात है।
अगर वो पहुंचा पाते आप तो फिर वो फिर वो कास्ट ग्रुप नहीं देखता, पर वो मैसेज डिलीवर नहीं हुआ।
नहीं, जो नैरेटिव की लड़ाई थी ना अभी हाल फिलहाल में, इस नतीजे के बाद जिस भी कोई भी मुद्दा आता था BJP उसमें नैरेटिव की लड़ाई में पीछे हट पीछे हो रही थी, तो क्या इस रिजल्ट से वो नैरेटिव की लड़ाई में आगे आएगी?
Too early to say that, क्योंकि Haryana में कोई ऐसा नैरेटिव स्टेक पे नहीं था जिसके बहुत ज़्यादा नेशनल इम्पैक्ट हो। जैसा हमने पहले कहा कि एक ब्रांड Modi को नए सिरे से फ्यूल मिल गया है, नूह की जो हिंसा है उन सबको लेके एक उग्र हिंदुत्व की बात रहेगी, पर वो फ्रिंज एलिमेंट्स के द्वारा रहेगी, क्योंकि जब आप सरकार में होते हो तो आप सीधे सीधे ओन नहीं करते हो इन चीज़ों को। You need all the Yati Narsinghanands of this world to propagate that.